हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि React वर्जन 19 में आप कैसे डार्क मोड एंड जो लाइट मोड टॉगल बटन है उसको आप क्रिएट कर सकते हो एंड वेबसाइट का पूरा कलर थीम चेंज कर सकते हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है and being a web developer आपको एटलीस्ट ये पता होना जरूरी है कि इसको आप कैसे क्रिएट कर सकते हो, क्योंकि आजकल हर एक वेबसाइट पे आई आई मीन ये देखो यहाँ पे हर एक वेबसाइट पे आपको ये देखने मिलता है जहाँ पे आप dark mode and then light mode का ऑप्शन प्राप्त कर सकते हो। तो वैसे ही आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है सच में। ये देखो, आप देख रहे हो अभी थोड़ी देर पहले React का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, अगर आप देखोगे एकदम कॉर्नर पे ये वाला जो आपको आइकन दिखाई दे रहा है डैट इज सूरज का, सन का। इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तब वो क्या हो जाता है, ध्यान से देखो, ये देखो आपका ये नाइट वाले पे चला गया। इसका मतलब ये कि अभी आपका ये सूरज धूप निकल गया है, उजाला है सब कुछ। द मोमेंट आप रात पे जाते हो चंदा मामा अंधेरा हो जाता है। वैसे यहाँ पे अभी उजाला है, देखो ना, स्विच टू डार्क मोड पे क्लिक करूंगा, ये आपका डार्क मोड हो गया। सेम वही है, जस्ट मैंने यहाँ पे छोटा सा रखा है बट जो फंक्शनैलिटी बिहाइंड द सीन है सेम वही है। तो ये वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। ऑलराइट गाइस, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक अगर आपने मेरे बाकी के रिमेनिंग वीडियोस को चेकआउट नहीं किया हमारे React वर्जन 19 Playlist में, जरूर चेकआउट कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड गाइस अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिएगा, मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। एंड वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा एंड पसंद आता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा guys what we have in our website. आप समझ लीजिए कि ये आपका एक कंपोनेंट है, लाइक एक डिव आप इसको मान लीजिए, इसको आप एक इस तरीके से डिव मान लीजिए। उस डिव के अंदर डेफिनेटली ये एक सिंपल सा टेक्स्ट है। Now it's totally up to you कि H one, H two, H three या आपको पैराग्राफ जो लेना हो लो, बट इन रियलिटी आपको लेवल वाइज जाना चाहिए। एच वन है तो फिर एच टू, फिर एच थ्री, इस तरीके से। Below there we have one more, आप देख सकते हो टेक्स्ट है एंड देन एक आइकन है, इमोजी है, जो कि लाइक कोई बड़ी बात नहीं। मेन रियलिटी आपका आता है जब आप इस पर्टिकुलर बटन को क्रिएट करते हो। जी हाँ गाइस, यहाँ पे आपने नोटिस की होगी कि द मोमेंट आप इस बटन को प्रेस करते हो तो इसका कलर चेंज होता है। इवन ये जो टेक्स्ट आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये जो टेक्स्ट आपको दिखाई दे रहा है स्विच टू लाइट मोड, उसके बाद उसका नाम हो जाता है स्विच टू डार्क मोड। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ कंडीशंस हम यूज़ कर रहे हैं, वो कंडीशंस क्या होगा। एंड सेकंड बेस्ट थिंग, मैं यहाँ पे Tailwind CSS का यूज़ करने वाला हूँ, Tailwind CSS। जी हाँ गाइस, तो यहाँ पे Tailwind CSS की मदद से आप ये ऑसम वेबसाइट कैसे क्रिएट कर सकते हो वो मैं बताता हूँ। चलो देखिए, सबसे पहले तो गाइस आज इस वीडियो में मैं इसको कैसे आप क्रिएट कर सकते हो खुद से, उसके लिए मैंने कुछ यहाँ पे स्टेप्स लिखे हैं। We need to create a context, we need to create a provider component जिसके अंदर हमें स्टेट एंड देन एक फंक्शंस लगेगा वो टॉगल करने के लिए। Then we need to pass the values हमारा वो प्रोवाइडर कंपोनेंट के अंदर, and then use context hook, या कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था यूज API की मदद से डेटा आपको गेट करना है। एंड पूरा कंडीशनल, बेसिकली आपका पूरा कोड ना कंडीशन के ऊपर ही चलने वाला है कि कैसे बैकग्राउंड कलर चेंज करे, कैसे क्या करे। एंड एट द एंड हम Tailwind CSS use करने वाले, जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे।
तो प्लीज़ आप इसको रीड कीजिएगा, मैं नीचे शेयर कर दूंगा एंड इसकी मदद से आप खुद से इसको क्रिएट कर सकते हो। तो फिलहाल अभी मैं आपको अपना फोल्डर स्ट्रक्चर बता देता हूँ एंड दैट इज़ कि हम जो Context API को कंटिन्यू कर रहे थे उसी के अंदर ही मैंने एक न्यू फाइल क्रिएट की, बेसिकली एक न्यू कंपोनेंट क्रिएट किए जिसका नाम है dark light dot J S X. It's again totally up to you कि आपको क्या नाम देना है इस कंपोनेंट का, मैंने ये दे दी, ठीक है। एंड, uh, जब भी आप काम करते हो कभी भी आपको मालूम है कि, uh, लाइक कब हमें स्टेट को मैनेज करना है एंड हम Context API देख रहे हैं, obviously we will go with context API. तो सबसे पहले we need to create a context, ठीक है। सो, uh, कैसे करते हैं ध्यान से देखिएगा। Uh, लेट्स गो विथ, uh, थीम, ठीक है, uh, theme and then, uh, context. And मैंने कितनी बार बोला जब भी आप क्रिएट कॉन्टेक्स्ट को, uh, यूज़ करते हो ये आपको कोई एक नॉर्मल वेरिएबल रिटर्न नहीं करता, ये आपको एक कंपोनेंट रिटर्न कर रहा है एंड ये जगह जगह हमें यूज़ करना पड़ता है। इसको मैं एक्सपोर्ट भी कर रहा हूँ, ठीक है, क्या, ताकि बाद में जब हम useContext की मदद से डेटा गेट करना चाहे तो वहाँ पे हमें ये जो हमारा कॉन्टेक्स्ट है उसको, uh, access basically as an argument pass करना पड़ता है। So this is our step one जो डन हो गया है। Now we need to create a provider component जिसके अंदर हम अपने, uh, जितने भी डेटा है उसको स्टोर करते हैं एंड एट द एंड जो प्रोवाइडर, uh, प्रॉपर्टी में जो वैल्यूज़ वाला एट्रीब्यूट होता है या प्रॉप्स वहाँ हमें पास करना पड़ता है। तो second step is to create a provider component and कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ। सो अगेन उसको भी आप एक्सपोर्ट कर दो, const and let's go with, uh, theme and then आपको प्रोवाइडर लिखना है बस इस तरीके से, ठीक है। एंड ये आपका एक फैट एरो फंक्शन इस तरीके से रहता है। जब आप रिटर्न कीवर्ड लिखते हो तब आपको क्या करना पड़ता है, ये जो थीम कॉन्टेक्स्ट है आपका इसमें we have one property called provider, वो आपको मेंशन करना पड़ता है। एंड इस प्रोवाइडर के अंदर ही बेसिकली ये जो कंपोनेंट है एज अ प्रॉप्स आपको वैल्यू हमें मिलती है एंड इस वैल्यू के अंदर ही हमें वो सारे वैल्यूज़ या वो सारे डेटा या वो सारे स्टेट को हमें पास करना पड़ता है जो बाद में कोई भी, अ, क-, कहीं से भी एक्सेस कर सकता है। फिलहाल अभी हमें नहीं आइडिया तो मैं एज इट इज़ खाली छोड़ रहा हूँ। एंड एक चीज़ ऑलवेज याद रखना, यहाँ पे आपको डिस्ट्रक्चर करना है एंड आपको चिल्ड्रेन को, अ, रिटर्न करना होता है। यहाँ पे भी आपको गाइस इस तरीके से चिल्ड्रेन रिटर्न करना पड़ता है एंड मेक श्योर चिल्ड्रेन जो है स्मॉल लेटर में होना चाहिए। अभी ये मैंने क्यों किया थोड़ी देर में बताता हूँ। एंड ऑलरेडी अगर आपने मेरा Context API का वीडियो देखा है तो आपको मालूम है द रीज़न वाई हम, अ, चिल्ड्रेन को इस तरीके से रैप कर रहे हैं इनसाइड ऑफ प्रोवाइडर प्रॉपर्टी, ठीक है। तो, अ, ध्यान से देखिएगा, जब हम, अ, ऑल राइट वो तो फिलहाल अभी चला गया, बट चलो मैं यहीं पे इसी का ही एग्जांपल देता हूँ आपको, ठीक है, इसी का ही मैं एग्जांपल देता हूँ। फिलहाल आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, बट द मोमेंट इस पर मैं क्लिक करता हूँ उसका कलर चेंज हो जाता है। तो एक सिंपल सा चीज़ है कि जब मैं इस पर क्लिक करूँ तो कुछ ना कुछ वैल्यू तो चेंज हो रहा है, नो मैटर व्हाट कुछ ना कुछ चेंज हो रहा है। तो अगर कुछ चेंज होता है उसका always we need a state. तो एटलीस्ट मुझे एक स्टेट तो पता चल गया है एंड दैट इज कि उस बटन पे क्लिक करने पे कुछ ना कुछ तो वैल्यू चेंज है। Let's say light and then dark, click किया तो light and then again, uh, click किया तो डार्क, कुछ ऐसा तो एटलीस्ट एक चीज़ तो है।
राइट। तो let's go with that part. Then const, यहाँ पे थीम पे चल देते हैं, comma set and then theme पे चल देते हैं, ठीक है। And we have to use the use state. ऐसा नहीं जब आप कॉन्टेक्स्ट यूज़ करो तो आप स्टेट यूज़ नहीं कर सकते। You can इधर use use reducer hook else use state. फिलहाल तो अभी सिर्फ एक ही स्टेट है तो फिर यही बेस्ट है। And let's go with light. By default ना हम लाइट के साथ एक काम करते हैं, डार्क के साथ चलते हैं, ठीक है, डार्क के साथ चलते हैं बाय डिफॉल्ट। डार्क आजकल लोग ज़्यादा प्रीफर कर रहे हैं। एंड फिलहाल चलो इतना मैंने रख दिया। अब ये जो पार्ट है, ठीक है, ये जो थीम है इसको कॉपी करो एंड यहाँ पे पेस्ट कर दो। मैं डायरेक्टली इस तरीके से पेस्ट कर रहा हूँ एज एन ऑब्जेक्ट की तरह। जब आप ऑब्जेक्ट की तरह पेस्ट आई मीन पास करते हो, आप ये समझ लो कि जो फर्स्ट है वो तो गाइस आपका क्या है, वो तो आपका ऑब्वियसली एक की है ये, right. This is your key and this one is your actual value, ये आपकी एक वैल्यू है। तो आ, हमें मालूम है ECMAScript में whenever like the key and the value both are same then there is no need to write them two times. आप लाइक डायरेक्टली एक बार लिख दो तो वो समझ जाता, अच्छा हाँ ये है। तो बेसिकली मैंने ये वाली वैल्यू जो है यहाँ पे पास कर दी, परफेक्ट, ठीक है। अब ये मेरा काम हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा गाइस, हमें देखना है कि हमें क्या लगने वाला है, ठीक है। अब मैं नीचे चलता हूँ, मैं क्या करने वाला हूँ, एक ही पेज पे सब क्रिएट कर दूंगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने अभी अपना कॉन्टेक्स्ट तो क्रिएट कर ली। कॉन्टेक्स्ट क्रिएट करने का मतलब ये है कि आपने सिंपल, मैं बताता हूँ, आपने सिंपल एक स्टोर क्रिएट कर लिया है जिसके अंदर आपका सारा डेटा रहेगा। अब आप क्या करोगे, आपके यहाँ पे मल्टीपल कंपोनेंट्स रहेंगे, एक दो तीन चार, है ना, इस तरीके से। लेट्स गो विथ फोर। तो होगा ये कि अब जिसको भी कभी भी डेटा लगने वाला है गाइस, बिना किसी प्रॉब्लम से वो डेटा ऐसे इस तरीके से गेट कर लेगा, समझ रहे हो, वो इस तरीके से यहाँ पे डेटा गेट कर सकता है। तो अभी ये है आपका कॉन्टेक्स्ट जो कि मैंने बना ली। अब मैं एक कंपोनेंट बनाने जा रहा हूँ यहाँ पे, ये वाला क्रिएटिंग अ कंपोनेंट, ठीक है। अब आपने देखा होगा बाकी लोग अलग-अलग जगह पे करते हैं, ऑब्वियसली हम भी करते, लेकिन ये इतना बड़ा तो है नहीं कि अलग-अलग करने की ज़रूरत पड़े, that's why. So export const मैं लिख देता हूँ डार्क लाइट, ठीक है। बेसिकली मेरा कंपोनेंट का नाम है। एंड हाँ, अब इसी पे ही वो सारी चीज़ें मुझे मिलने वाली है। So let's go over here and let's have one div, उसके अंदर let's have one H one, let's have one paragraph, alright perfect, and then let's have one button. ये चलो इतना तो आपको पता चल गया। एंड uh, एक काम है, एंड यहाँ पे फिलहाल के लिए मैं लिख देता हूँ switch to light mode, because by default मैंने डार्क रखा हुआ है, ठीक है। And dark light mode website ये कहाँ पे है, मेरे एच वन पे है। Hello my React version 19 fancy, this is it, है ना। लाइक इतना ही तो था वो। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, तो ऑल राइट ऑल राइट मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। कंसोल पे मैं देखो द थिंग इज़ हमारा कोड कहीं पे भी रॉन्ग नहीं है बट हमने एक मिस्टेक की है एंड मैंने बहुत इंपॉर्टेंट एक वीडियो बनाया था एंड मैंने कहा था नो मैटर व्हाट लाइक लोग वो मिस्टेक करते हैं। ये देखो यहाँ पे 90% devs will do this mistake. ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है एंड साथ ही साथ मैंने आपको uh, इस वीडियो में भी बताया था, बेसिकली तीनों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है बट ये एक वीडियो को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये अलग ही आपका लाइक मैं बता रहा हूँ ना, ये अलग ही स्टैंड आउट करेगा। इसके पीछे का रीज़न अभी देखा ना आपने, हमें लाइक एरर भी नहीं है और दिख भी कुछ नहीं रहा है। उसके पीछे का सिंपल रीज़न ये है, जब भी आप कॉन्टेक्स्ट यूज़ करते हो राइट, एंड यहाँ पे मैंने एक चीज़ लिखा हुआ है चिल्ड्रन, ये देखो इवन मैंने रिटर्न भी किया होगा यहाँ पे children inside our like provider के अंदर भी। तो हम ये जब children as a props get कर रहे हैं एंड जब मैं इस तरीके से पास कर रहा हूँ तो ये चिल्ड्रन क्या चीज़ है, हमें ये चिल्ड्रन आखिरकार कहाँ से मिल रहा है, राइट। तो वही आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड दैट इज़ कि आपको आपका जो मेन ऐप कंपोनेंट है वहाँ पे चलना पड़ेगा। एंड ये जो आपका थीम प्रोवाइडर है, ठीक है, इसलिए मैंने इसको ऑलरेडी एक्सपोर्ट की थी, इसको आपको कॉपी करनी है एंड यहाँ पे आपको इस तरीके से ऐड कर देना है। तो अब इसके अंदर आप जो भी कंपोनेंट पास करते हो वही कंपोनेंट के पास पावर है to get this values data from anywhere, right. मैंने अभी आपसे बताया था ना एक सिंपल सा डायग्राम, ये आपका कंटेनर है and here are we have multiple components. तो ये जो मल्टीपल कंपोनेंट्स आपको दिख रहा है, ये लाइक पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये सभी के सभी क्या होने चाहिए आपके, हमारा ये जो कॉन्टेक्स्ट है उसके डायरेक्ट चिल्ड्रेन होने चाहिए, तभी हम एक्सेस कर सकते हैं। एंड डायरेक्ट चिल्ड्रन बनने के लिए या बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, वो जो पर्टिकुलर कंपोनेंट है, let's say we have this dark light component जहाँ पे मुझे इनकी नीड है अभी, उसको एज ए चिल्ड्रन बनाने के लिए हमें इस पर्टिकुलर कंपोनेंट के अंदर उसको पास करना पड़ता है। समझ रहे हो, this is this is the beauty. मैं जस्ट इंपोर्ट कर रहा हूँ और कुछ नहीं यहाँ पे, ठीक है, दिस इज इट। अब ये मेरा कॉन्टेक्स्ट है एंड उसके अंदर मैंने इसको पास कर दिया। So now this is the children of my theme provider and यही है वो चिल्ड्रन। यहाँ पे देखो ये चिल्ड्रन का मतलब भी वो प्रोवाइडर एंड मैंने इस तरीके से पास कर दी। इट मीन्स कि अब मेरे चिल्ड्रन इस पर्टिकुलर वैल्यू को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ चलूँगा तो ऑब्वियसली मुझे मेरा डेटा मिल जाना चाहिए एंड बूम गाइस सी, मुझे मेरा डेटा आ गया है। अब perfect, see the thing is ये मेरा एक बटन है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैंने क्लिक किया इस पर अभी एंड बता भी रहा बहुत सारी चीज़ें, ये नहीं है वो नहीं है, टाइम पास इधर उधर, ठीक है।
बट अभी कोई एरर नहीं है। देखो अब मुझे इस पर क्लिकेबल बनाना है कि इस पर क्लिक करूँ तो इसका टेक्स्ट चेंज हो जाए एंड बाकी का मुझे कलर चेंज करना है। देखो अब ये सभी के सभी सिर्फ एक चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट है, वो है मेरा ये बेसिकली सेट थीम। अगर डार्क रहेगा मेरा थीम की वैल्यू तो मेरी वेबसाइट का पूरा का पूरा लुक कैसा होना चाहिए, डार्क मोड वाला। अगर इस पर्टिकुलर थीम की वैल्यू लेट से अगर ये लाइट होती है तो मेरे वेबसाइट का थीम कैसा होना चाहिए, बेसिकली लुक कैसा होना चाहिए, लाइट मोड वाला। तो इसका मतलब तो है कि पूरा इसके ऊपर खेल है। अब यहाँ पे जब भी कोई इस बटन पे करेगा click, whenever anyone click on this particular button on click, and अब नाउ सिंपल मैं टॉगल इवेंट तो नहीं, but what I can do is toggle, ये मैंने बना दिया है handle toggle theme. Now guys अब देखने वाली बात है कि ये जो फंक्शन को मैं कॉल कर रहा हूँ ना, बेस्ट पार्ट जब भी आप कॉन्टेक्स्ट के साथ काम करोगे कभी भी आपको जो आपका एक्चुअल कंपोनेंट है वहाँ पे कुछ नहीं करना है, सारा का सारा स्टेट फंक्शन सब आपके कहाँ होने चाहिए, कॉन्टेक्स्ट के अंदर। तो ये मुझे पता चल गया, अरे मुझे अब एक और फंक्शन लगने वाला है। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो फंक्शन को मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ ताकि कोई भी उसको कभी भी गेट कर सके। एंड सेकेंड थिंग, मुझे अब उसको यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा इस तरीके से। अब यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सिंपल एंड that is कि बस मुझे क्या चाहिए, डार्क को लाइट, लाइट को डार्क करना है। तो return we have this set theme, ठीक है, जहाँ पे मैं फैट एरो फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ। एंड बाय डिफ़ॉल्ट ना हम यहाँ पे प्रीवियस जो हमारे स्टेट रहता है वो हम गेट कर सकते हैं, ठीक है। प्रीवियस थीम में लिख दे रहा हूँ, हालांकि आप उस पर कुछ भी नाम लिख सकते हो, खाली प्रीवियस लिखा तो भी चलता। बट मैं क्या कर रहा हूँ, अगर मेरा ये जो प्रीवियस थीम है इफ़ ट्रिपल इक्वल टू अगर ये डार्क था तो इसकी वैल्यू अब आप लाइट कर दीजिए, एल्स आप इसको डार्क ही रहने दीजिए। सिंपल, दिस इज इट. तो इससे क्या हुआ, इससे हुआ ये कि अगर मेरा प्रीवियस बेसिकली मेरी थीम की वैल्यू अगर डार्क थी तो आप उसको लाइट कर दीजिएगा, अगर डार्क नहीं था मतलब वो लाइट था तो आप उसको डार्क ही रहने दीजिए। तो मैंने कंडीशनल ऑपरेटर यूज़ की। अब ये जो हैंडल टॉगल थीम आपको इस तरीके से डिफॉल्ट दिख रहा है इसलिए क्योंकि मुझे यहाँ पे उसको अब गेट करना पड़ेगा एंड बहुत ईजी है। सो इट्स कॉन्स्ट लिखने से पहले इधर you can go with use context hook और else we can go with simply use hook only. And यहाँ पे आपको थीम कॉन्टेक्स्ट लगने वाला है एंड मैं डायरेक्टली यहाँ पे उसको अब डिस्ट्रक्चर कर सकता हूँ कॉन्स्ट, जहाँ पे पहले तो वो थीम एंड दूसरा आपका ये हैंडल टॉगल थीम, ठीक है, दिस इज इट. अभी ये यूज जो है मुझे सबसे टॉप पे गेट करना पड़ेगा, तो it's totally up to you. And कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यूज कॉन्टेक्स्ट हुक के बदले अब आप सिंपल ये जो यूज हुक भी लोग बोलते हैं, एक्चुअल में ये आपका एक API है, तो यूज API का आप यूज़ कर सकते हो, जो कि बहुत ही ज़्यादा औसम है, ठीक है। तो इसका तो मेरा प्रॉब्लम चला गया। अब यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर है, ये जो स्विच टू लाइट मोड है ऑब्वियसली ये भी हमारा चेंज हो रहा था, switch to dark switch to light. It means कि इस पर्टिकुलर को भी मुझे कंडीशन पे लगाना पड़ेगा।
अब ये जो आपका थीम है, ठीक है, it's totally up to theme. अगर ये थीम जो है आपका डार्क रहता है, ठीक है, तो light mode, else switch to we have a dark mode. Simple. I hope guys आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी, जहाँ पे हम ऑलरेडी ये सारे कंडीशनल ऑपरेटर देख चुके, ऑलरेडी हम कैसे ये कंडीशन यूज़ कर सकते हैं, ऑलरेडी हम ये लाइक स्टेट के साथ कैसे खेलना, कॉन्टेक्स्ट के साथ कैसे खेलना, लाइक बेसिक सा है ये। अब अगर मैं यहाँ पे एटलीस्ट चलता हूँ, ध्यान से देखना, ठीक है, अगर इस पर मैं क्लिक करूँगा, boom guys, switch to dark mode, switch to light mode, ये देखो, है ना। एंड हाँ, एक और चीज़, inspect, we have our components, we have a theme provider या परफेक्ट सी, ध्यान से देखना आप, ठीक है, यहाँ पे डार्क है, द मोमेंट मैं क्लिक करूँगा uh, इसकी वैल्यू लाइट होगी, परफेक्ट। देखो मतलब स्विच टू डार्क मोड, अभी फिलहाल स्टेट लाइट में है ना, इसलिए डार्क मोड पे, द मोमेंट लाइट मोड पे तो अब ये डार्क, आई मीन आप समझ रहे हो ना कि मुझे बहुत औसम तरीके से मेरा सारा काम हो गया। अब खाली एक चीज़ रह गया है, and that is to use Tailwind CSS, and उसके बेस पे अब आपको पूरा सब कुछ खेलना होगा। जैसे ये आपका एक डीब है, मेन डीब है, ठीक है, जहाँ पे मैं अब क्लास नेम यूज़ करता हूँ। देखो मैं ऑलरेडी Tailwind CSS को आप कैसे इंटीग्रेट कर सकते हो इन और React वर्जन 19, उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। And I guess CSS modules, conditional inline style, and here we have our Tailwind CSS C. तो ये वीडियो नंबर 22 जो है इसको प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा, आपको ये पता चल जाएगा कि Tailwind CSS को React वर्जन 19 में आप कैसे ऐड कर सकते हो, ठीक है, परफेक्ट। एंड मैंने फिलहाल कुछ नहीं किया हुआ, खाली आपका ये जो Tailwind डॉट कॉन्फिग फाइल है आप एक बार चेकआउट कर सकते हो, जहाँ पे मैंने एक फॉन्ट ऐड कर रखी है साइन करके, ठीक है, और कुछ एक्स्ट्रा नहीं है, बाकी सब एज इट इज़ है। एंड मेरा जो इंडेक्स डॉट सी एस एस वाला जो फाइल है उसके अंदर ये बेस कंपोनेंट को रखना ज़रूरी है। एंड सेकेंड थिंग, ये वीडियो को देखना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि हम क्या यूज़ कर रहे हैं, we are using Vite, and Vite में Tailwind CSS को आप कैसे यूज़ कर सकते हो वो भी बहुत मैटर करता है, तो वो मैंने तरीका आपको इसमें बताया हुआ है। वीडियो नंबर 22 को जरूर चेकआउट कीजिएगा। सो आई होप आपको समझ गया होगा। अब तो कुछ नहीं करना है, जो हम इनलाइन CSS लिखते थे नॉर्मल CSS की दुनिया में, Tailwind भी वही है गाइस। अब आपको क्या ही बताऊं मैं तो, है ना। कर्ली ब्रेसेस दे दीजिए, बैक टिक यूज़ करना है, उसके अंदर बस लिखते जाना। अब सबसे पहले तो मुझे पैडिंग चाहिए from all the four directions, तो पैडिंग फोर मैंने दे दी, ठीक है। लेट्स सी क्या होता है ये। ऑलराइट, मुझे पैडिंग मिल गया यहाँ पे, परफेक्ट। मुझे सेंटर में चाहिए। अभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड uh, लोगों का सबसे पहले कंसर्न ये आता how to center a div in CSS। अब वो Tailwind की दुनिया में देखो, we need to go with flex, है ना। द मोमेंट अगर फ्लेक्स लिखता हूँ तो क्या होता है, ऑलराइट देखो सब साइड बाय साइड आ गए, बट मुझे तो एक के नीचे एक चाहिए, तो उसके लिए हमारे पास flex basically flex direction column लिखते थे, बट यहाँ पे कुछ तो भी फ्लेक्स कॉल है, एक के नीचे एक आ गए, देखो है ना। अब उस बेसिकली बटन ने ना पूरा विड्थ खा लिया, अब क्या ही बताऊँ। सो जस्टिफाई सेंटर आपको करना पड़ेगा, बेसिकली वही आपका सेंटर वाला, and then align item center लिखते थे, बट यहाँ पे we have item centre करके, एंड बूम गाइस सी ये देखो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। तो ये बराबर सेंटर में आ गया, बट मुझे एक्चुअल वर्टिकली भी सेंटर में चाहिए। तो वर्टिकली वो ऑलरेडी सेंटर में है, बट मैं चाहता हूँ मेरा ये जो डिव है ये पूरा कंप्लीट व्यू पोर्ट हाइट ले ले। तो हम हंड्रेड वी एच लिखते थे, याद है। तो यहाँ पे देखो बहुत सारी चीज़ें हैं, किसी को याद नहीं होता जब तक आप कंटिन्यूसली काम नहीं करोगे आपको याद नहीं होगा। तो मैं हाइट पे जाता हूँ, ये देखो ये आप हाइट पे आ गए। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। देखो यहाँ पे ये वाला पार्ट, ये देखो क्या लिखा है, hundred H hyphen L V H, मतलब हंड्रेड व्यू पोर्ट हाइट, यही मुझे चाहिए था, H hyphen L V H. तो गाइस आपको प्रैक्टिस लगेगा तभी आपको समझेगा ये सब क्या है, लेकिन उससे पहले you need to know कि सी एस एस क्या होता है। एंड अगर आपको अभी तक सी एस एस का नहीं आइडिया तो मुझे तो नहीं लगता इससे बेटर आपको दुनिया में कहीं पे भी मिलेगा, पेड अनपेड कहीं भी इससे बेटर आपको वीडियो नहीं मिलने वाला। पूरा ग्यारह घंटा छः साढ़े छः घंटे का वीडियो, इसको एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। ऑल राइट, सी मेरा काम हो गया, अब तो बहुत ज़्यादा ईजी है। बस एक चीज़ ये है कि आ, ध्यान से देखना, मैं अब एक कंडीशन यहाँ पे ऐड करने जा रहा हूँ, एंड दैट्स वाई मैंने पहले से यहाँ पे बैकटिक रखा था एंड कर्ली ब्रेसेस मैंने रखी थी, क्योंकि इस तरीके से अगर मेरी थीम की कलर आ, होती है डार्क, समझ रहे हो, डार्क नहीं डार्क, देन मैं चाहूँगा मेरा जो बैकग्राउंड कलर है वो क्या लिखा है मैंने, ग्रे एट हंड्रेड, ठीक है। अगर डार्क है तो, अगर डार्क नहीं है then my B G colour will be white, simple. देखा ये है गाइस आपका फंडा, ट्रिक। द मोमेंट आप चेंज करोगे इस बटन को क्लिक करके, या तो डार्क होगा या तो लाइट। अगर डार्क है, अगर डार्क है तो ये, अगर डार्क नहीं है तो ये, ठीक है। यहाँ पे ये देखो कैसे लगा, dark mode, light mode, dark mode, ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। बस अब करना कुछ नहीं, मैंने नोटिस की कि we have a button also, button को एक कलर दिया हुआ है। तो आ, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड हाँ एक और तरीका अब आप देखो यहाँ पे, ये जो मेरा बटन है इस पर मैंने क्लास नेम ऐड कर दिया एंड मैंने कोई बैकटिक यूज़ नहीं की है, ना मैंने कोई कर्ली ब्रेसेस यूज़ की है, मैंने सिर्फ और सिर्फ यूज़ की है तो ये डबल कोट सिंपल। एंड उसमें मैंने अपना सारा क्लासेस लिख दिया जहाँ पे बैकग्राउंड का कलर ये, हवर करने पे ये इस तरीके से टेक्स्ट का कलर वाइट कर दो, थोड़ा सा राउंड कर दो, मार्जिन टॉप दे दो एंड पैडिंग दे दो from all the four side. तो एटलीस्ट कुछ आपका वो ऐसा हो गया है। अब खाली बचा तो ये ये वाला पार्ट कि इस पर अगर क्लिक करता हूँ तो इसका कलर वाइट हो जाए, अगर डार्क है तो वाइट हो जाए, अगर लाइट है तो जो है एज इट इज़ रहने दे। यहाँ पे मैं चलता हूँ, कॉपी ये जो पर्टिकुलर पार्ट है and then paste, simple. And I guess ये इस तरीके से, या परफेक्ट, इसकी नीड नहीं है, एक्स्ट्रा कमेंट है वो। तो देखो एम वाई मतलब टॉप एंड बॉटम से मार्जिन दे दी, टेक्स्ट को एक्स्ट्रा लार्ज किया हुआ है, थीम अगर लाइट नहीं तो चलो डार्क, ठीक है, लाइट ही रहने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर लाइट है तो कलर डार्क कर दो, अगर लाइट नहीं है तो कलर वाइट कर दो, ठीक है। ये देखो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम, देख रहे हो, यही तो होता है आपका toggle light and dark mode. अब सेम यही पीस ऑफ कोड को कॉपी करो एंड uh, आपका ये जो पैराग्राफ पार्ट है यहाँ पे उसको चिपका दो, ठीक है। ये एक्स्ट्रा कमेंट हटाओ एंड यहाँ पे एक्स्ट्रा लार्ज लिखने की नीड नहीं है, only let's go with large and आपका ये काम हो गया। ये देखो आपका कोड बन के रेडी है। कैसे लगा गाइस, ये देखो डार्क एंड लाइट में देखो switch to dark mode, switch to light mode, या दिस इज इट. तो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. And finally हमने एक और वेबसाइट बना के दिखाई, आई I मीन mean, मैंने आपको एक और वेबसाइट बना के दिखा कि कैसे आप React में Tailwind CSS की मदद से with few context API use state की मदद से एंड थोड़ा कंडीशनल ट्रिक की मदद से आप एक टॉगल वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो switch to dark and light mode वाला, है ना, जो कि आपको अब एटलीस्ट ये वाला तो आइडिया आपको पता चल गया कि इन्होंने क्या किया हुआ है, ठीक है। तो गाइस अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आए प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर, एंड बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में एंड मैं ऑलवेज आपके लिए रेडी हूँ। बस गाइस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दो सेकंड का काम, फट से क्लिक करना subscribe button and right side में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देता है, उसको जरूर हिट कीजिएगा। एंड कंप्लीट Source Code तो बिल्कुल फ्री है ही, लेकिन गाइस अगर आपको मेरे सारे वीडियोस चाहिए यूट्यूब में जितने भी आज तक मैंने अपलोड किए, देन Source Code मेरे वेबसाइट पे आइएगा Thapa Technical डॉट शॉप, यहाँ पे सब कुछ आपको सिर्फ और सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़। भाई एक बर्गर किंग में एक बर्गर ना मिले, सबवे में आपको एक सबवे का खाने को ना मिले, बट इतना मेरी ज़िंदगी भर की कमाई में से वन नाइन्टी नाइन में आपके लिए दे रहा हूँ ताकि आपकी हेल्प हो जाए, ठीक है। सो उसको भी चेकआउट कीजिएगा, Playlist को जरूर चेकआउट कीजिएगा एंड एंड गाइस सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ कल के वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.